Hello friend, welcome back to my channel. Friends friends आज मैं आपको ये Laddu Gopal जी का Republic Day स्पेशल ड्रेस बनाना बताऊंगी। देखिए ये पगड़ी भी मैंने बनाया है, देखिए इस तरह से पगड़ी बनाया है और ये मैंने तिरंगे वाला ड्रेस बनाया है। आइए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका बेस बनाना होता है और बेस मैं मेरे चैनल पे सभी साइज़ के Laddu Gopal का बेस दिया गया है, आप वहाँ से अपना बेस बना लीजिए। उसके बाद आइए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स इस ड्रेस को बनाने के लिए मैं क्या करूँगी, सबसे पहले बेस बना लूँगी। फ्रेंड्स ये मैंने तीन नंबर के Laddu Gopal जी का बेस बनाया है। आपके Laddu Gopal जिस साइज़ के हैं, मेरे चैनल पे हर साइज़ का बेस बनाना बताया गया हुआ है, आप उस साइज़ का पहले ये बेस बना लीजिए। उसके बाद हम बनाएंगे झंडा। तो झंडा बनाने के लिए देखिए फ्रेंड्स मैंने ऑरेंज कलर का ऊन लिया है। यहाँ पे देखिए इस तरह से मैं एक लूप बनाऊंगी। लूप बनाने के बाद देखिए यहाँ पे मैं बारह चेन बनाऊंगी। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह चेन बनाए। यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन को स्किप करके चौथे चेन में मैं क्रोशिया डाल के सब में मैं एक एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए हर चेन में मैं एक एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए ये मैं पूरा यहाँ तक बना के आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये रो मेरा बन के कंप्लीट हो गया। यहाँ से मैं यहाँ से मैं वाइट कलर लगाऊंगी, धागे को कट कर दूंगी। देखिए यहाँ से मैं इस तरह से वाइट कलर का धागा लगाऊंगी। देखिए इसको खींच के और इस ऑरेंज कलर के धागे को मैं यहाँ से कट कर दूंगी। देखिए अब देखिए फ्रेंड्स इन इस दोनों धागे को मैं यहाँ पे इस तरह से करके इसके आगे इसको पकड़ के इस तरह से मैं बनाते जाऊंगी। देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन बनाया। अब देखिए मैं हर चेन में मैं फिर वाइट से एक एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी इस तरह से। देखिए इस तरह से जितना चेन है सब में मैं वाइट से एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए यहाँ तक आ जाऊंगी। बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक मैं आ गई हूँ। अब धागे को मैंने कट कर दिया है। अब देखिए वाइट कलर के धागे से, सॉरी ग्रीन कलर के धागे से मैं इसको करके यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन चेन बनाऊंगी। वर्क को इस तरह से टर्न करूंगी, इसको इस तरह से पकड़ के हर चेन में मैं एक एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी।
जो ये एक्स्ट्रा ज़्यादा धागा है इसको मैं कट कर दूँगी और इस रो को पूरा मैं ग्रीन से यहाँ तक बना के आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा बन के कंप्लीट हो गया। धागे को मैं कट कर दूँगी। देखिए इस तरह से मेरा बन गया है। अब इस धागे को मैं इस तरह से धागे को मैं इस तरह से कट कर दूँगी, जो एक्स्ट्रा रहेगा। ग्रीन को भी मैं इसी तरह से करके करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा बनके कंप्लीट हो गया। इसी तरह से मैंने यहाँ पे देखिए बहुत सारा मैंने बना लिया है और एक ये मैंने छोटा सा हाफ डबल क्रोशिया से बनाया है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे चोली पे लगाने के लिए। और देखिए इसको मैं इस तरह से देखिए इस तरह से थोड़ा सा तिरछा करते हुए इसमें मैं छः तिरंगा सेट कर दूंगी और देखिए एक मैं यहाँ पे लगा दूंगी। इस सबको स्टिच करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस सबको मैंने सिल दिया है और अब मैं इस सब में एक एक सुई धागे की मदद से एक एक मोती लगाऊंगी। ये ब्लू कलर का मोती लिया है मैंने। देखिए इस तरह से मैं सब में एक एक मोती लगा के आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने बीच में ब्लू कलर के मोती को स्टिच कर लिया है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने हाफ डबल क्रोशिया से तीनों कलर का 45 चेन लेके 45 चेन में हाफ डबल क्रोशिया बना के मैंने इस पट्टी को तैयार कर लिया है। अब मैं, आप मैं क्या करूँगी, देखिए आप क्या करिएगा, अपने Laddu Gopal को यहाँ से नाप के और जितना बड़ा साइज आपके Laddu Gopal के सर का हो इतना बड़ा करके, और देखिए इसको यहाँ से इस तरह से सिल के और इसको यहाँ से इस तरह से सिल के पगड़ी हम तैयार कर लेंगे। इसको सिल के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसको सिल के रेडी कर लिया है, मेरा बन के कंप्लीट हो गया है। देखिए यहाँ पे ऊपर से Laddu Gopal जी को पहनाया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा बन के कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.